हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होप सब के आप सब बढ़िया होंगे। तो आज बनाएँगे गोभी की सब्ज़ी, वो भी हमारे मिट्टी के बर्तन में, एकदम टेस्टी और लाजवाब सी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, मैंने कुछ मसाले लिए हैं, इसमें लिए हरी मिर्च, अदरक, लहसुन और प्याज, और दो लिए हैं सूखी लाल मिर्च। तो अदरक, लहसुन और प्याज को हम कूट लेंगे। इस तरह से जब हम कूट के मसाला डालते हैं तो स्वाद का स्वाद दुगना हो जाता है। तो देखिए, हरी मिर्च, लहसुन और प्याज को मैंने कूट लिया है। अब जो हमारी दूसरी प्याज रखी थी उसको देखिए छोटे छोटे टुकड़ों में हम काट लेंगे छोके के लिए। बारीक बारीक सा मैंने प्याज को काट लिया। मैंने एक डेढ़ प्याज ली है, आधी प्याज तो लिए मसाले में और आधी लिए छोक के लिए। एक लिया है टमाटर टमाटर को भी देखिए काट लेते हैं। तो मसाले हमारे कट के हो चुके हैं तैयार। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर मैंने मिट्टी का बर्तन रख दिया है। अब उसमें हम डाल देंगे सरसों का तेल। तेल हमारा गर्म हो चुका है तो इसमें मैंने सूखी लाल मिर्च और तेज़पत्ता डाल दिया है। अब डाल अब डाल देंगे जीरा, हींग और कटी हुई प्याज। इनको फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हम डाल देंगे टमाटर और अदरक लहसुन का पेस्ट। तो अब कुछ सूखे मसाले डाल लेंगे। तो देखिए मैंने मसालदानी ले ली है, उसमें से दो चम्मच डालूँगी मैं धनिया पाउडर एक कटोरी में। एक चम्मच लेंगे हम हल्दी पाउडर, एक चम्मच लेंगे हम लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच के करीब लेंगे किचन किंग मसाला। कसूरी मेथी डाल दी है हंडिया में। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इस मसाले को घोल लेंगे। थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है ताकि जो हमारे टमाटर वो सॉफ्ट हो जाए। अब डाल देंगे सूखे मसाले। मसालों को भून लेंगे तेल छोड़ने तक। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब इसमें डाल दिए मैंने कटी हुई गोभी, इनको मिक्स कर लेंगे। अब डाल देंगे आलू। मिट्टी के बर्तन में ज़्यादा पानी नहीं डालना पड़ता, थोड़ा सा पानी डाल के आप इसके पका लेंगे तो सब्ज़ी हमारी लाजवाब बनके तैयार, क्योंकि मिट्टी का बर्तन जल्दी से ठंडा नहीं होता और धीरे धीरे हमारी सब्ज़ी पक के तैयार हो जाती है। तो देखिए सात से आठ मिनट में हमारी सब्ज़ी बनके हो चुकी है तैयार। देखिए फूल जो है हमारे एक भी टूटा नहीं है और बिल्कुल ये सॉफ्ट हो चुका है। तो आपको आलू गोभी की सब्ज़ी कैसी लगी कमेंट करके नीचे ज़रूर बताइएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।